अगर आप excel में कुछ इस तरह से करना चाहते हैं, किस तरह का, चलिए कंप्यूटर स्क्रीन पे दिखाता हूं। यहाँ पे देखिए मेरे excel स्क्रीन में आपको दिखाई दे रहा है कुछ डेटा और यहाँ पे दिखाई दे रहा है बेटा आपको साउथ सिटी अगर हाईलाइट करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। ओहो, साउथ सिटी के पूरे रिकॉर्ड यहाँ पे हाईलाइट हो चुके हैं। North city, great, west city, ओहो, और कोई भी सिटी नहीं चाहिए हाईलाइट तो यहाँ पे नो फॉर्मेटिंग पे क्लिक कीजिए। Wow, now click on Iodex. Iodex के जितने भी प्रोडक्ट है यहाँ पे इस रेंज के अंदर वो हाईलाइट हो रहे हैं, उसके रोज टाइगर बाम, झंडू बाम, एक बाम तीन काम, toothpaste, toothbrush and no formatting दिखाई दे रहा है आपको। तो मैं जिस किसी भी आइटम के ऊपर क्लिक कर रहा हूं, आइटम से मेरा मतलब है स्टॉक आइटम की मैं बात कर रहा हूं, कोई ऐसे वैसे आइटम की नहीं, आप समझ गए होंगे। तो मैं बात कर रहा था स्टॉक आइटम की, जो कि आपको मेरे excel शीट में दिखाई दे रहा है। मैं जो भी आइटम पे क्लिक कर रहा हूं वो आइटम वहां पे हाईलाइट हो रहा है, या जो भी सिटी पे क्लिक कर रहा हूं वो सिटी गेट्स हाईलाइटेड, राइट। तो ये मैंने कैसे किया, अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो excel के अंदर, तो चलिए मैं सतीश Learn More चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। सीधी बात नो बकवास, ये वीडियो शुरू करते हैं खास, लेट्स बिगिन। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आप अगर नए मेहमान हैं हमारे चैनल पे तो चाय पी के जाइएगा, नहीं मजाक कर रहा हूं। नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक कीजिए और बेल आइकॉन पे भी क्लिक कीजिए। चाय बिल्कुल नहीं पीना है, सब्सक्राइब बेल आइकॉन इसलिए करना है क्योंकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पे मिलेगी और आप कंप्यूटर में स्मार्ट बनोगे, डेफिनेटली बनोगे यार। और साथ ही मैं ये बताना चाहूँगा कि हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है Learn More pro dot com, जो कि आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन के ऊपर। इसे विजिट करने के बाद जब आप कोर्सेज सेक्शन में जाओगे तो आपको यहाँ पे ढेर सारे कोर्सेज दिखाई देंगे जो कि कम फीस में डिटेल कोर्सेज एक्सप्लेनेशन के साथ है विथ Certificate के साथ। ये कोर्सेज आपके लिए लाइफ टाइम है अगर आप खरीदते हो तो, और Videos डाउनलोड भी कर सकते हैं। और ढेर सारी चीज़ें इन कोर्सेज में आपको मिलने वाली, जैसे Practice Files मिलेगी, नोट्स मिलेंगे, कुछ कोर्सेज के नोट्स भी अवेलेबल है वो भी आपको मिलने वाले, कुछ कोर्सेज के Practice Files है और टेस्ट अटेंड करने मिलेगी, और कोर्स की टेस्ट अगर आप पास होते हो तो Certificate भी मिलेगा। हाँ, आपको दस अटेम्प्ट एक एक टेस्ट में। तो इतनी सारी चीज़ें एक ही वेबसाइट पे आपको एक ही जगह पे और कम रेट में मिलने वाली है दोस्तों। तो Learn More pro dot com description में मैंने लिंक दी है, या गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, Learn More pro dot com search कीजिए और ज़रूर वेबसाइट को विजिट करके अगर आप इंटरेस्टेड हो excel सीखने के लिए या excel से रिलेटेड कुछ और कोर्सेज सीखने के लिए जैसे M I S reports and all, तो आप ज़रूर इनरोल कीजिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे टॉपिक की ओर। सो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपको दिखाया कि इस लिस्ट में से आप कोई भी नाम सिलेक्ट करते हो तो वो हाईलाइट हो रहा है, नो फॉर्मेटिंग पे क्लिक करते हो तो ये गायब हो रहा है। साथ में जो भी आइटम पे क्लिक करते हो आप वो प्रोडक्ट आइटम जहां जहां अवेलेबल है वो रो पूरा का पूरा हाईलाइट कर रहा है। तो ये कैसे करना है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एक डेटा लिया है जो कि दूसरा डेटा है, जो कि जिसके ऊपर मैं ट्रायल फिर से दिखाऊंगा कैसे करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ना लिस्ट बनाई है ना मैंने चेक बॉक्स ऐड किए हैं, जो ऑप्शन बटन थे वो भी ऐड नहीं किए हैं।
तो करना क्या है, कैसे ऐड करना है? तो इसे करने के लिए आपको सबसे पहले डेवलपर टैब एक्टिवेट करना पड़ेगा आपके excel में, जो कि मेरे केस में यहाँ पे आपको डेवलपर टैब मेरा एक्टिवेट दिखाई दे रहा है। Now you can check it out, developer tab ऊपर दिखाई दे रहा है। अब ये यहाँ पे कैसे आया अगर आपको नहीं पता तो मैं सिंपली बता देता हूँ। आप रिबन के ऊपर राइट क्लिक कीजिए और कस्टमाइज रिबन ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कस्टमाइज रिबन। देखिए हर एक ऑप्शन को मैं फोकस करके बताता हूँ। ये देखिए customize ribbon, right. So customize ribbon options पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे एक डायलॉग बॉक्स आपके सामने आएगा। इस डायलॉग बॉक्स में यहाँ पे कस्टमाइज रिबन ऑलरेडी चेक है, you can check it out. और इसके राइट साइड में यहाँ पे मेरा डेवलपर टैब ये चेक किया गया है। अगर आपका नहीं है तो आप यहाँ पे चेक कीजिए, मतलब उसके आगे टिक लगा दीजिए। ये टिक नहीं है तो ये नहीं दिखाई देगा, ये टिक है तो दिखाई देगा, राइट। तो यहाँ पे मेरा डेवलपर टैब आ चुका है। तो इस तरह से आपके excel में आप डेवलपर टैब ले सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अभी ये डेवलपर टैब तो है, आगे क्या करना है, आगे इंसर्ट यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है। देखिए कोई डिफिकल्ट नहीं, बहुत ही सिंपल स्टेप्स आपको अप्लाई करने हैं, छोटा सा फॉर्मूला अप्लाई करना है कंडीशनल फॉर्मेटिंग का, वो कैसे मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करने के बाद आपको लिस्ट बॉक्स सेलेक्ट करना है। इंसर्ट में आपको लिस्ट बॉक्स करके ऑप्शन मिलेगा फ्रॉम कंट्रोल, ये दिखाई दे रहा है। मैं माउस पॉइंटर से यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको लिस्ट बॉक्स। ओके, तो इस लिस्ट बॉक्स को मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे क्लिक एंड ड्रैग करूंगा। लिस्ट बॉक्स मुझे कितना बड़ा रखना है वो मेरे ऊपर है, मैं इस तरह से उसे ड्रैग करके रख सकता हूँ। ये लिस्ट बॉक्स यहाँ पे आ रहा है, लेकिन इस लिस्ट बॉक्स के लिए आपको जो लिस्ट चाहिए वो भी तो यहाँ पे चाहिए। तो मुझे साउथ सिटी, नॉर्थ सिटी और वेस्ट सिटी की लिस्ट चाहिए, तो मैं इसे कॉपी करके इस लिस्ट को यहाँ पे पेस्ट करके रख रहा हूँ, जो कि लिस्ट में यहाँ से इसे इंटरनल लिंक करूँगा। और यहाँ पे एक और इस लिस्ट में ऐड करूँगा मैं कंटेंट जो कि है नो फॉर्मेटिंग। ये भी ज़रूरी है हमें नो फॉर्मेटिंग यहाँ पे ऐड करना। एक लिस्ट मैंने यहाँ पे तैयार कर ली है, आपको दिखाई दे रही है, जो कि इसके अंदर मुझे यूज करनी है। तो अब मैं क्या करूंगा, इस लिस्ट बॉक्स पे राइट क्लिक करूंगा। जैसे मैं राइट क्लिक करूंगा आपको एक ऑप्शन नीचे मिलेगा फॉर्मेट कंट्रोल, ये दिखाई दे रहा है राइट। फॉर्मेट कंट्रोल पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपको इनपुट रेंज एक ऑप्शन मिल रहा है और सेल लिंक एक ऑप्शन मिल रहा है। इनपुट रेंज हमने ऑलरेडी क्रिएट की है, जो कि ये हमारी रेंज है, ये रेंज इनपुट रेंज रहेगी। देखिए इनपुट रेंज में मैंने ये जो सिटीज यहाँ पे लिखे थे वो सिलेक्ट कर लिए। Now you can check it out, यहाँ पे आ चुका है H one to H four. Got it guys. अब उसके बाद सेल लिंक, सेल लिंक आपको कोई भी एक सेल देना है। मैं वैसे यहाँ पे जी वन पे क्लिक कर रहा हूँ, ये दिखाई दे रहा है, आप कोई भी सेल दे सकते हैं। अब ये जी वन, एच कॉलम या फिर जो भी हम बना रहे हैं ये सब हिडन रखेंगे, हमारा ये बैकग्राउंड में काम करने वाला है। तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको सेल लिंक मैंने जी वन किया है, H one to H four मेरा इनपुट रेंज है और मैं इसे सिंगल करके ओके कर देता हूँ। अब आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे ये south city, north city, west city यहाँ पे आ चुका है। अब जैसे यहाँ पे साउथ सिटी पे क्लिक करोगे यहाँ पे वन लिख के आएगा। जो सेल लिंक हमने किया था ना उसका यूज देखिए क्या हो रहा है। नॉर्थ सिटी पे क्लिक करो टू लिख के आ रहा है, वेस्ट सिटी पे क्लिक करो थ्री लिख के आ रहा है। नो फॉर्मेटिंग पे चार नंबर आ जाएगा, क्योंकि इसके जो नंबर्स है ना वो इंडेक्स से ऑटोमेटिक पिक होगा। ये बॉक्स वही काम करेगा आपके लिए। ये बॉक्स मैंने ऐसा साइज बढ़ा के रख दिया, दिखाई दे रहा है क्या कर रहा है ये। ओके, पहली बात तो समझ में ही। अब आपको ऑप्शन बटन कहां से बनाने हैं। ऑप्शन बटन के लिए ये जितने भी प्रोडक्ट है मेरे, ये मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। ये दिखाई दे रहा है, प्रोडक्ट को मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया। ये यूनिक प्रोडक्ट यहाँ पे मुझे लिखने हैं। इन प्रोडक्ट को लिखने के बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ और एक कंडीशन यहाँ पे नो फॉर्मेटिंग, ये भी तो ऐड करना है हमें, no formatting, double T I N G, यहाँ पे भी double T I N G.
ओके, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अभी ये जो लिस्ट है इसके लिए मुझे यहाँ पे ऑप्शंस बटन तैयार करना है और ऑप्शन बटन के लिए आपको जाना है डेवलपर टैब में। Again look at there, I click on developer tab. उसके बाद यहाँ पे आपको इंसर्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन बटन मिलेगा, ये दिखाई दे रहा है। इसे दरअसल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में या एचटीएमएल वगैरह अगर आपको तो आता है तो उसे रेडियो बटन बोला जाता है। यहाँ पे ऑप्शन बटन फिलहाल बोलेंगे। अगर आप इसके ऊपर माउस हॉवर करेंगे तो भी आपको दिखाई दे रहा है ऑप्शन बटन। माउस लेके जाने के बाद आपको दिखाई दे रहा है यह है ऑप्शन बटन। तो ऑप्शन बटन पे क्लिक करो और यहाँ पे क्लिक एंड ड्रैग करना है। क्लिक एंड ड्रैग करके आप ऑप्शन बटन यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखिए, जब आप ऑप्शन बटन पहली बार यहाँ पे ड्रॉ करोगे तो ऑफकोर्स उसका नंबर आएगा वन। अब यहाँ पे कोई भी नंबर आने दो, कोई इशू नहीं है आपका। देखिए नंबर थ्री टू फोर कोई भी आने दो। हमें क्या करना है, इस ऑप्शन बटन का नाम पहले झंडू बाम रख देना है। मतलब यहाँ से हम इसे हटा देंगे और इसकी जगह झंडू बाम का नाम कॉपी पेस्ट करेंगे या टाइप कर देंगे। और यहाँ पे इसका नाम टाइप करने के बाद इसके ऊपर राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद सेम यहाँ पे भी आपको मिलेगा फॉर्मेट कंट्रोल। इसके भी फॉर्मेट कंट्रोल में हम जाएंगे। इसमें भी हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे मैं इसे चेक करता हूँ। अगर ये चेक है तो कौन सी सेल लिंक होगी, ध्यान से देखिए। मैं चेक पे क्लिक कर रहा हूँ और सेल लिंक पे यहाँ पे इसके नीचे जी टू और एक सेल लिंक यहाँ पे कर रहा हूँ। ऑप्शन बटन को एक ही बार आपको सेल लिंक करना है। सभी ऑप्शन बटन जितने भी ड्रॉ होंगे एक ही बार सेल लिंक करना है, वो सेम सेल लिंक ऑटोमेटिक पकड़ लेता है। बस चेक पे क्लिक कीजिए। याद रखिए कंट्रोल यहाँ पे मेरा क्लिक है इस डायलॉग बॉक्स में। मैं रिपीट हर एक चीज़ को बता रहा हूँ। उसके बाद चेक, उसके बाद जी टू और उसके मतलब जी टू जो सेल लिंक करनी मुझे, ओके। तो जैसे ही यहाँ पे चेक रहेगा तो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको वन लिख के आता है। अब मैं और भी ऑप्शन बटन यहाँ पे ड्रॉ करना चाहता हूँ तो मैं इंसर्ट में दोबारा जाऊंगा। यहाँ पे आपको पता है इंसर्ट के अंदर फिर से ऑप्शन बटन पे मुझे क्लिक करना होगा एंड लाइक इसे नीचे वाले का आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, झंडू बाम को आप चाहिए तो। और यहाँ पे दूसरा नाम आपको लिखना पड़ेगा जो कि सेकेंड लिस्ट में क्या आ रहा है हमारे पास, टाइगर बाम। और इसे आपको अभी कंट्रोल देने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि पहला जो कंट्रोल हमने दिया है सेल लिंक किया है उसी की जगह इसका काम हो जाएगा। देखिए अब जब इस पर क्लिक करोगे ना ऑटोमेटिकली वो वहाँ पे वन की जगह टू हो रहा है। इस पर क्लिक करेंगे तो वन, इस पर क्लिक करेंगे तो टू। अब इसके बाद जितने भी ऑप्शन बटन आप ड्रॉ करोगे वो सभी के सभी इस सेल के साथ लिंक होंगे। और ऑप्शन बटन को दोबारा ड्रॉ करने की वैसे भी जरूरत नहीं, इसे सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल डी प्रेस कीजिए, एक और ऑप्शन बटन आपके सामने आ रहा है। इस ऑप्शन बटन के आगे आपको कर्सर रखना है और यहाँ पे दूसरा टेक्स्ट लिखना है। क्या है यहाँ पे, toothpaste. Next product, next item का नाम यहाँ पे लिखिए, राइट। फिर कंट्रोल डी प्रेस कीजिए, दोबारा कंट्रोल डी प्रेस कीजिए और उसके बाद टूथपेस्ट के बाद यहाँ पे आएगा टूथब्रश। तो इस तरह से सारे ऑप्शन बटन तैयार करने के बाद आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हो ऊपर नीचे, और इसके अंदर एडिट करना है तो राइट क्लिक एडिट टेक्स्ट भी ऑप्शन रहता है, एडिट टेक्स्ट ऐसा भी कर सकते हैं आप। उसके बॉर्डर पे क्लिक करके इधर उधर मूव कीजिए और डुप्लीकेट करते समय भी उसके बॉर्डर पे क्लिक रखिए और duplicate control D button press कीजिए। अब इसे प्रॉपर अलाइन कर लेते हैं हम।
अभी अलाइन होने के बाद इसके बैकग्राउंड को हम सिलेक्ट करेंगे। बैकग्राउंड को सिलेक्ट करके होम टैब में जाकर यहाँ पे मैं इसे व्हाइट कलर बैकग्राउंड में दे दूँगा। बॉर्डर्स को चाहिए तो व्हाइट कलर बैकग्राउंड में दे दिया। बॉर्डर्स को चाहिए तो आपको पता नहीं यहाँ पे फिल कलर आता है। सेल को फिल कलर और बॉर्डर में आउटसाइड बॉर्डर दे दूँगा। इस तरह से ये नजर आ जाएगा। हो गया। अब जैसे आप झंडू बाम पे क्लिक करो या टाइगर बाम, यहाँ पे देखिए आप जैसे क्लिक करते जाओगे जिस सेल के साथ ये लिंक हो चुका है वहाँ पे ये नंबर बढ़ते जाएगा। अब इसी नंबर के साथ हमारा काम है और आगे जो फॉर्मूला हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग का देने वाले हैं ये नंबर से हम लिंक करने वाले हैं उसे, और ये लिस्ट को भी वैसे लिंक करने वाले हैं। तो चलिए पहले ये लिस्ट के साथ लिंक करते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग। पहले रेंज को सिलेक्ट कीजिए। देखिए शक्तिमान से लेकर यहाँ पे 99 जो सेल्स दिख रहा है, मैंने ये डेटा पूरा सिलेक्ट कर लिया। जितना भी आपका डेटा है वो सिलेक्ट कीजिए और फिर आपको जाना है होम टैब के अंदर कंडीशनल फॉर्मेटिंग के अंदर। Look at there, home tab के अंदर कंडीशनल फॉर्मेटिंग। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है सबसे पहले न्यू रूल के ऊपर। हमें रूल असाइन करना है इसके लिए, तो न्यू रूल के ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ। न्यू रूल के अंदर एक डायलॉग बॉक्स आएगा। इस डायलॉग बॉक्स में आपको सिलेक्ट करना है use formula to determine which cells to format. मैं इसे फोकस भी कर रहा हूँ, ये देखिए use formula to determine which cells to format. वो फॉर्मूला टाइप कीजिए जिसके ऊपर आपको फॉर्मेटिंग देना है। जैसे मैं क्लिक करूँगा ना, यहाँ पे दिखाई दे रहा है format values where this formula is true, format values where this formula is true. Okay, तो ये फॉर्मूला हम देंगे यहाँ पे। यहाँ पे फॉर्मूला क्या देंगे, देखिए हमारे पास एक कंडीशन नहीं है, यहाँ पे दो दो कंडीशन हमें मैच करनी है। मतलब हमें साउथ सिटी तभी डिस्प्ले करना है जब यहाँ पे साउथ सिटी सिलेक्टेड है। पहली कंडीशन याद रखिए कि इस लिस्ट में साउथ सिटी का पूरा रो हाईलाइट होना चाहिए, हमारा कंडीशन है। लेकिन साउथ सिटी यहाँ पे क्लिक है तभी वो हाईलाइट होना चाहिए। हमारे दो कंडीशन है यहाँ पे, मतलब तो दो कंडीशन, दोनों भी कंडीशन अगर ट्रू है तो यहाँ पे हाईलाइट होगा, याद रखिए। तो दोनों कंडीशन एक साथ देने के लिए, मतलब आपके पास एक से ज्यादा कंडीशन है और सभी कंडीशन आपको सेटिस्फाई होने चाहिए, सभी कंडीशन मिलने चाहिए, तो ऐसे समय में आपको एंड की जरूरत पड़ती है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इज इक्वल टू और एंड ये फॉर्मूला लिखेंगे। याद रखिए मैं रिपीट करता हूँ, जब आपके पास एक से ज़्यादा कंडीशन होती है और सभी कंडीशन आपको ट्रू होने के बाद ही आंसर दिखाना है तो आपको एंड फॉर्मूला का इस्तेमाल करना है। मैंने इज इक्वल टू एंड लिखा है, ओपन ब्रैकेट लिखा है। उसके बाद पहली कंडीशन मैं लूंगा कि इस सेल के अंदर, ये दिखाई दे रहा है इस सेल के अंदर सी टू, लेकिन सी टू जो है उसमें एक ट्विस्ट याद रखना है कि सी टू के अंदर टू जो रो है वो डायनेमिकली चेंज होते जा रहे हैं, यानी कि साउथ सिटी बस रो नंबर दो में ही नहीं लिखा है, साउथ सिटी पाँच नंबर रो में भी लिखा गया है, साउथ सिटी आठ नंबर रो में भी है और साउथ सिटी अलग अलग रो में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ऐसे समय में इस रो को फिक्स करना जरूरी नहीं है, ये ऑटोमेटिक फिक्स ही आता है। डॉलर सी डॉलर टू, तो ये डॉलर टू जो है वो हटाने के लिए आपको यहाँ पे एफ फोर बटन प्रेस करना है। एफ फोर दोबारा प्रेस कीजिए, देखिए एफ फोर एफ फोर कीजिए या फिर डायरेक्टली आप डॉलर रिमूव कर सकते हैं वहाँ पे कर्सर रख के, लेकिन एफ फोर प्रेस करने से आपको पता है अलग अलग फिक्स रेफरेंस वहाँ पे क्रिएट होते हैं। तो यहाँ पे फिक्स रेफरेंस में क्या आ रहा है, सी कॉलम फिक्स है, रो जो है अनफिक्स कर दिया, रो के आगे का डॉलर साइन हटा दो, ये देखिए राइट। तो सी में कॉलम को ही लॉक रखो क्योंकि सी कॉलम में ही मुझे साउथ सिटी चेक करनी है, लेकिन मुझे चेक क्या करना है, is equal to south city, इसलिए मैंने ये साइड में लेके रखा है ऑलरेडी। मुझे चेक करना है साउथ सिटी, तो सी टू में साउथ सिटी होना चाहिए। और दूसरी कंडीशन ये कॉमा, इसके अंदर ये दिखाई दे रहा है ना, ये सेल के अंदर जी वन सेल के अंदर वन लिखा रहना चाहिए। जी वन सेल के अंदर क्या लिखा रहना चाहिए, वन। तो जी वन सेलेक्ट किया इज इक्वल टू वन, मैंने दिया ब्रैकेट क्लोज। अगर ये दोनों कंडीशन मिल रही है, कंडीशन क्या है दोबारा देखिए, सी टू के अंदर साउथ सिटी लिखा रहना चाहिए, एच वन में जो लिखा है वो, और जी वन के अंदर वन होना चाहिए। यहाँ पे वन आ गया, वन कभी आएगा जब मैं साउथ सिटी पे क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिकली वन आएगा, तो ऑटोमेटिकली वो फॉर्मेट अप्लाई होने वाला है। तो उसके लिए आपको ये फॉर्मेट ऑप्शंस पे क्लिक करना है, कौन सा फॉर्मेटिंग देना है वो फिल कलर में, फिल कलर में क्लिक कीजिए। फिलहाल फिल देते हैं, येलो दिया, ओके किया, और देखिए साउथ सिटी हाईलाइट हो गया क्योंकि ये सिलेक्टेड है। नॉर्थ सिटी सिलेक्ट करते ही वो गायब, साउथ सिटी क्यों ये गायब क्यों हो रहा है, क्योंकि ये, ये कंडीशन चेंज हो रही है। देखिए यहाँ पे वन रहना चाहिए, साउथ सिटी क्लिक करते हैं यहाँ पे वन, कंडीशन यही है। नॉर्थ सिटी क्लिक करते हैं वहाँ पे टू हो रहा है, तो टू के लिए तो कंडीशन नहीं दिया हमने, वन के लिए दिया। और ये साउथ सिटी, एक दोनों भी कंडीशन मैच होनी चाहिए, एंड इसलिए यूज़ किया है। अब आपको डेफिनेटली समझा होगा। दोबारा देखिए क्या करना है, एक बार फिर से एक्सप्लेन करता हूँ। पहले मैंने इस डेटा को सिलेक्ट किया, मैं अभी नॉर्थ सिटी सिलेक्ट करता हूँ, नॉर्थ सिटी के लिए करते हैं। इस डेटा को सिलेक्ट किया, conditional formatting, new rule, right, new rule के ऊपर क्लिक किया, use formula to determine which cells to format. इधर फॉर्मूला हम देंगे, फॉर्मूला में हम एंड से शुरुआत करेंगे, दो कंडीशन है, दोनों भी सेटिस्फाई होनी चाहिए। एंड, एंड में हम इस सेल को लेंगे, इस सेल में F4 दो बार प्रेस करेंगे कीबोर्ड से, तो ये डॉलर साइन यहाँ पे इस कॉलम के लिए रहेगा। और इसको मैच करेंगे हम सेकेंड सेल के साथ, नॉर्थ सिटी के साथ। उसके बाद कॉमा देंगे, कॉमा यानी एंड की कंडीशन यहाँ पे चालू हो गई। कॉमा दिया, कॉमा देने के बाद इस सेल के अंदर देखिए, उसी सेल के अंदर जी वन के अंदर हम क्या चाहते हैं, क्योंकि जी वन में चेंज होने वाला है, टू चाहते हैं। अगर वहाँ पे टू है और वो नॉर्थ सिटी है तो देखिए एच टू के अंदर की वैल्यू ली मैंने, नॉर्थ सिटी है तो फॉर्मेट, फिर उसके लिए कौन सा कलर देना है आपको, सिलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए। अब देखिए north city, south city click किया तो वो येलो में हाईलाइट हो रहा है, नॉर्थ सिटी ग्रीन में हाईलाइट हो रहा है। गॉट इट गाइज, ये सिंपल है, बहुत सिंपल है। अभी आप बोलोगे इतने सारे फॉर्मूलेज हमें टाइप करने पड़ेंगे, एक काम कीजिए, सिंपल है। अब अभी इसमें जाइए, बस डायरेक्टली मैनेज रूल में, कहाँ पे जाना है देखिए, मैनेज रूल में जाइए और मैनेज रूल में इसमें से एक फॉर्मूला आप कॉपी कीजिए, पहला वाला कीजिए चलेगा, नो प्रॉब्लम, दूसरा वाला कीजिए। एडिट रूल में जाइए, इस फॉर्मूला को आप यहाँ पे सिलेक्ट करके देखिए एडिट रूल में इस फॉर्मूला को कंट्रोल सी किया और यहाँ पे मैं यहाँ से ही डायरेक्टली मैनेज रूल में एक ऑप्शन मिलता है आपको न्यू रूल, आपको बार बार न्यू रूल ऐड करने की जरूरत नहीं। इस डायलॉग बॉक्स में न्यू रूल, यहाँ पे यूज फॉर्मूला, यहाँ पे फॉर्मूला को पेस्ट कीजिए। पेस्ट करते समय एच वन एच टू की जगह यहाँ पे क्या आएगा, हमें चाहिए नॉर्थ सिटी, तो एच थ्री में हो वो, तो यहाँ पे एच थ्री लिखिए, एच थ्री टाइप कीजिए, मतलब एच थ्री देखिए ना नॉर्थ सिटी कहाँ पे लिखा गया है वो चेक कीजिए, नॉर्थ सिटी यहाँ पे लिखा गया है एच थ्री के अंदर, अगर आप नोटिस करोगे लुक एट देयर, West city sorry west city कहाँ पे लिखा गया है? थ्री के अंदर एच थ्री के अंदर। तो एच थ्री मैंने यहाँ पे लिया एच थ्री यहाँ पे सिलेक्ट हो गया और एच थ्री जब सिलेक्ट होगा वेस्ट सिटी इसमें कितने नंबर के पोजीशन पे? तीन नंबर के। तो मैं इसको सिलेक्ट करूँगा तो आपको यहाँ पे तीन नंबर आने वाला है। तो यहाँ पे भी आपको तीन नंबर देना है वेस्ट सिटी के लिए। बस फॉर्मूला कॉपी पेस्ट हो गया है, कलर आप देना चाहते हो वही कलर देना चाहते हो या अलग, अप्लाई कीजिए, ओके कीजिए और चेक कीजिए आ रहा है कि नहीं, राइट आ रहा है। तो आपको ऐसे फॉर्मूला कॉपी पेस्ट करना है। नो फॉर्मेटिंग के लिए क्या करना है, इधर चार आ रहा है नो फॉर्मेटिंग के लिए नंबर। तो आप conditional formatting, manage rule, new rule, यहाँ पे फॉर्मूला आपको पेस्ट करना ही नहीं है, बस नो फॉर्मेटिंग के लिए क्या करना है ये चेक करना है। ध्यान से देखिए, नो फॉर्मेटिंग जब होगा मतलब आपको ये कंडीशन में ये चेक करना है कि इधर फोर है क्या, इसमें this cell is equal to four, बस इतना ही चेक करना है। जी वन में फोर है क्या, क्योंकि नो फॉर्मेटिंग, फॉर्मेटिंग ही देनी नहीं। ओके, जी वन में फोर है तो हमें फॉर्मेटिंग देना नहीं, हमें फॉर्मेटिंग ही नहीं देना, no format set apply okay. अब देखिए west city no formatting, right, इस तरह से। अब आपको यहाँ पे जो आइटम्स नेम दिए उसके लिए भी क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। डेटा सिलेक्ट रखिए, सेम अगेन डेटा सिलेक्ट, हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाएंगे, मैनेज रूल्स, बार बार फॉर्मूला ये नहीं करेंगे, हमारे पास फॉर्मूला ऑलरेडी कॉपी है, न्यू रूल, कॉपी वाला फॉर्मूला यहाँ पे हम पेस्ट करेंगे, लेकिन कुछ चेंजेस करेंगे। देखिए पेस्ट तो किया, लेकिन अभी C2 में नहीं चेक करेंगे इस बार, क्योंकि हमारे प्रोडक्ट जो है वो B2 में है। तो यहाँ पे कॉलम जो होगा ना, यहाँ पे देखिए C2 में नहीं, ये B2 में हम चेक करेंगे। लुक एट देरा केयरफुली, ये ज़रा अच्छे से समझना है, ये लॉजिक को समझना, यही तो फॉर्मूला होता है भाई। आप जब इसे समझ लेंगे तो आप कौन से भी डेटा पे इसे अप्लाई कर सकते हैं। सो मैंने B2 लिया, so A B two is equal to H one नहीं, एच वन नहीं, B two is equal to, यहाँ पे आई में वो झंडू बाम पड़ा है, दिखाई दे रहा है आपको। So A B two is equal to Zandu balm, इसी ऑर्डर में आप देंगे। ये देखिए झंडू बाम के ऑर्डर में आपको यहाँ पे देना है। So B two is equal to Zandu balm यानी कि I one, B two is equal to I one, याद रखिए बी के लिए डॉलर साइन रहेगा, टू के लिए नहीं रहेगा, सेम एज इट इज. और यहाँ पे जी वन नहीं रहेगा अभी, जी वन के अंदर चाहिए हमें क्या, जी टू, जी टू में क्या रहेगा, वन रहेगा। तो फॉर्मेट कौन सा देंगे हम, हम देंगे, चलो यहाँ पे कोई भी कलर दे, दे दीजिए और इसे अप्लाई करके देखिए आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अप्लाई ओके। अब इसको नो फॉर्मेटिंग कीजिए पहले, और यहाँ पे देखिए झंडू बाम सिलेक्ट है, झंडू बाम हाईलाइटेड है। अभी टाइगर बाम पे क्लिक कीजिए, चला गया, झंडू बाम आ गया। अभी टाइगर बाम के लिए हमने किया नहीं, टाइगर बाम देखिए इसकी जो पोजीशंस है वही लाइन में इनकी पोजीशंस होनी चाहिए, वही ऑर्डर में। ऑर्डर चेंज हो गए तो आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये दो नंबर बताएगा, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये तीन नंबर, और इनके ऑर्डर यहाँ पे चार नंबर। तो आपको ऐसे करना है। तो अभी आपको लगता है कि यार टाइगर बाम के लिए कंडीशन देना है, तो इसे सिलेक्ट कीजिए, फॉर्मूला देखिए, manage rule, new rule, formula यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे पेस्ट किया। पेस्ट करना नहीं है, मैं फॉर्मूला दिखाता हूँ, पेस्ट रहने दो अभी, is equal to and formula इसके लिए क्या बन रहा है यही आप कॉपी कर सकते हैं, is equal to and B two, B two के लिए यहाँ पे एफ फोर, एफ फोर, देखिए बी टू इस तरह से रहना चाहिए, is equal to B two में यहाँ पे टाइगर बाम चेक करेंगे, टाइगर बाम अगर मैच हो रहा है ठीक है, कोमा, उसके साथ यहाँ पे क्या चेक करना है जी टू के अंदर, क्योंकि टाइगर बाम यहाँ पे कितने नंबर पे वो देखना है हमें, दो नंबर पे। सो अगर वो दो नंबर मैच हो रहा है तो यहाँ पे दो हम लिखेंगे, अगर मैच हो रहा है तो ही कलर, मतलब वहाँ पे टाइगर बाम लिखा है सेल्स में और दो नंबर भी मैच हो रहा है तो कलर देंगे। And now click on okay, check it out, apply and okay. तो अब आप देखेंगे झंडू बाम पे क्लिक करो, झंडू बाम टाइगर बाम पे क्लिक करो, वो हाईलाइट हो रहा है। तो आपको इस रेंज के लिए कंडीशन देनी है बी टू के लिए, और इस सेल के अंदर से आपको कंडीशन उठानी दूसरी कंडीशन जी टू में, क्योंकि आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखिए वहाँ पे नंबर चेंज होते जा रहे हैं। तो इस तरह से आपको सभी के लिए अप्लाई करना है, जो कि मैंने इंट्रो पार्ट में जैसे आपको दिखाया था। और इन कॉलम्स को बाद में आपको करना है राइट क्लिक और हाइड, दैट्स इट. तो इस तरह से कंडीशनल फॉर्मेटिंग का फॉर्मूला अप्लाई करके रिजल्ट ले सकते हैं। साथ ही में आपको मैंने बोला कि और डिटेल में कंडीशनल फॉर्मेटिंग या excel के फॉर्मूलाज अगर आपको सीखना है तो learn more pro dot com website पे जाइए, कोर्सेज सेक्शन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको ढेर सारे कोर्सेज मिलने वाले हैं जिसमें ऑफर में चल रही है सारे कोर्सेज। और अगर आप देखेंगे तो बहुत ही कम प्राइस में आपको मिलने वाला है excel का ये बड़ा course, Excel basic to advance full course, जिसमें 150 ट्यूटोरियल्स है दोस्तों, 150 150 tutorials, 150 practice file, 3 test on Excel, course completion certificate, download all course videos, Excel shortcut PDF, lifetime access and ढेर सारी चीज़ें। यहाँ पे क्या क्या पढ़ाया जाएगा इस excel के कोर्स में यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो जल्दी से इस ऑफर को अपना बना लीजिए, ये ऑफर में चल रहा है कोर्स, 150 वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, आप जल्दी से इसे इंस्टॉल करके इस कोर्स को सीख लीजिएगा। बस आपको मिल रहा है फिलहाल के लिए टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। तो चलिए, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इनरोल जरूर कीजिए learn more pro dot com को। सो, कैसा लगा दोस्तों ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग का वीडियो? डेफिनेटली आपको पसंद आया होगा। लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और मेरी website learn more pro dot com, learn more India, ये वेबसाइट पे जाकर विजिट जरूर कीजिएगा। मेरे जितने भी चैनल है उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी, वो भी ज़रूर चेक कीजिएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो स्मार्ट बनने के लिए, कुछ स्मार्ट तरीके से सीखने के लिए, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए चैनल्स को फॉलो कीजिएगा। Thank you very much for watching this part. Bye bye.